ये उटिंगण बीज है, देखो धाना दाल जैसा उनका बीज आता है, बिल्कुल धाना दाल के समान। उटिंगण बीज कहते हैं। उटिंगण फैट दूध पर का पौधा होता है, वनस्पति होती है। इसको अब मिक्सर में डालकर चूर्ण करेंगे, चूर्ण हो जाएगा। उसको उटिंगण बीज भी कहते हैं, उटिंगण बीज, और शुक्रतोटी भी कहते हैं। आयुर्वेद में ये दो नाम है। शुक्रतोटी इसलिए कहते हैं उनको आयुर्वेद में कि पुरुष का शुक्राणुओं को जो कमी होती है वो पुरुष के शुक्राणुओं की कमी ये पूरी करती है उनका बीज का चूर्ण, इसलिए उसको शुक्रतोटी भी कहा गया है। ये जेठीमध का चूर्ण है। जेठीमध को मुलेठी भी बोलते हैं, मुलहरी भी बोलते हैं, मधुक भी कहते हैं और मधुयष्टिका भी कहते हैं। हमारे गुजरात में जेठीमध कहते हैं। ये जेठीमध का चूर्ण 300 ग्राम है। इस शुक्रतोटे को मिक्सर में डालकर पाउडर कर दिया, ये 250 ग्राम है। और ये बंग भस्म है, 50 ग्राम बंग भस्म है, मैंने जाते बनाई है, बिल्कुल वारी तारी भस्म, पानी के ऊपर तैरने वाली भस्म। ये मिक्स कर देता हूँ थोड़ी थोड़ी डालकर, એટલે अच्छी तरह मिक्स हो जावे। हाँ, ये तीनों मिक्स हो गया। अब उनको चमचा से बराबर मिक्स कर देना है इसी तरीके से। ये बराबर मिक्स हो जावे, बाद में एक एक चमची चूर्ण लेना है, इतना इतना एक चमची चूर्ण, एक चमची घी और एक चमची शहद के साथ लेकर ऊपर थोड़ा गर्म दूध पी जाना है। हर दिन शाम को एक टाइम लेना है, तीन मास तक। जो भी पुरुष को डॉक्टरी रिपोर्ट कराने के बाद उनको शुक्र की तोटी होवे, शुक्र बनता नहीं होवे, शुक्र कम होवे, इस शुक्र पुरुष बनाने के लिए पुरुष के लिए ये अक्षीर दवा है। ये तीन महीना लेनी पड़ती है, हर दिन एक चमची तीन महीना दवा लेनी पड़ती है। पुरुष के शुक्राणु की त्रुटि जो कमी कर देते हैं।
पुरुष के शुक्राणु में जो कमी होती है वो पूरा हो जाता है, इसलिए वो दंपति को संतान सुख की वासना हो सकती है। एक चमची लेना है, तीन महीना तक उनको बराबर मिक्स करके चूर्ण कर डालना है। बाद में एक अच्छी सी बोतल में भर लो, भेज ना लगे, इसी तरीके से। जो भी पुरुष को शुक्र की कमी होवे, ऐसे पुरुषों के लिए ये दवा बहुत उत्तम है। उनकी शुक्र की तोटी कमी जो शुक्र की होती है वो ये दवा पूरी कर देती है। लेकिन बिल्कुल ज़ीरो ज़ीरो शुक्राणु होगा कोई भी पुरुष को, तो इसको शुक्र नया बनाने के लिए संभावना नहीं है। जिसको कम शुक्राणु है, ज़ीरो ज़ीरो नहीं है लेकिन कम है, जो गर्भस्थापन के लिए चाहिए इसमें कम शुक्राणु पड़ता है, ऐसे पुरुषों के लिए अक्सीर दवा है। लेकिन जो पुरुष को बिल्कुल ज़ीरो ज़ीरो शुक्राणु है उनके लिए दवा शायद ना भी काम करे।